हेलो दोस्तों, मैं आर के मीणा असिस्टेंट प्रोग्रामर आपके अपने YouTube channel RKM tech info पर आप सभी साथियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, अब आपकी सूचना सहायक की परीक्षा में मात्र 20 दिन बचे हैं। अब 20 दिन में आपको क्या स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए, 20 दिन में क्या अधिक से अधिक पढ़ना चाहिए और परीक्षा के अंतिम समय में क्या-क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, परीक्षा के अंतिम 15 से 20 दिन कितने महत्वपूर्ण होता है, इन सभी विषयों पर इस वीडियो में बात करेंगे। इसलिए आप वीडियो के अंत तक बने रहें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथियों, जो अभ्यर्थी परीक्षा के अंतिम दिनों में अपने आप पर कंट्रोल रखते हैं, अपने दिमाग को शांत रखते हैं और जो भी आपने साल छः महीने में पढ़ा है उस पर विश्वास रखते हैं, तो किसी भी परीक्षा में सफलता के लिए आपका चांस 90% बढ़ जाता है। दोस्तों, ये रणनीति मैंने स्वयं ने अपनाई है और इसी प्रकार परीक्षा की तैयारी करने वाले अन्य अभ्यर्थी भी अपनाते हैं। अतः उम्मीद है दोस्तों आप भी इस प्रकार की स्ट्रेटजी अपनाएंगे तो परीक्षा में अवश्य सफल होंगे। दोस्तों, अब 20 दिन में आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए? साथियों, अब आपको 20 दिन में बहुत ही स्मार्ट तरीके से पढ़ाई करनी होगी और इन परीक्षा के अंतिम समय में अब तक जो भी आपने पढ़ा है उस पर आपको पूरा फोकस रखना है और कुछ नया करने की नहीं सोचनी है। मुझे उसकी बुक और पढ़ लेता हूँ या उस सर की क्लास ले लेता हूँ, ऐसी बिल्कुल भी ना करें। बस आपने जो भी अब तक आपने पढ़ा है उसके महत्वपूर्ण टॉपिक्स का अधिक से अधिक रिवीजन करना चाहिए और आपकी 20 दिन में स्ट्रेटजी बस यही होनी चाहिए कि कुछ जो कुछ भी पढ़ा है उसको शॉर्ट तरीके से एक बार फिर से रिवीजन करना है। दोस्तों, अंतिम 20 दिन में क्या अधिक पढ़ना चाहिए? साथियों, आपने पूरे सिलेबस के अनुसार पूरे साल भर पढ़ाई की है और आपने टॉपिक वाइज, सब्जेक्ट वाइज विस्तृत रूप से पढ़ाई की है, लेकिन अब आपको विस्तृत रूप से पढ़ने का टाइम नहीं है। अब आपको महत्वपूर्ण सब्जेक्ट वाइज टॉपिक्स को पढ़ना चाहिए और अधिक से अधिक आपको रिवीजन के साथ टेस्ट सीरीज या मॉक टेस्ट देना चाहिए। ऐसा करने से आपने जो कुछ अब तक पढ़ा है उसके साथ ही अपनी तैयारी को परखा जा सकता है और मॉक, मॉक टेस्ट देने से आपको यह भी पता चलता है कि परीक्षा में किस प्रकार के प्रश्न आते हैं और आपने जो नहीं पढ़ा है उन प्रश्नों को हल करने या याद करने का मौका मिलता है। नए प्रश्नों का खजाना भी आपके हाथ में लग जाता है, जिससे आपकी तैयारी और मजबूत हो जाती है। साथियों, आपको अंतिम 20 दिनों में कम से कम एक वर्ष का करंट जीके, राजस्थान, राजस्थान के IT के क्षेत्र में व ई गवर्नेंस क्षेत्र में जो कार्य हुए हैं, वह राजस्थान की नई स्कीम व देश की कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो IT व ई गवर्नेंस, ई गवर्नेंस से संबंधित है, उन पर आपका पूरा फोकस होना चाहिए। लगभग सूचना सहायक परीक्षा में 25 प्रश्न इस प्रकार करंट जीके के आते हैं। उसके साथ ही आपको रीजनिंग पर आपको प्रतिदिन 2 से 3 घंटे प्रतिदिन देना चाहिए, क्योंकि साथियों सूचना सहायक परीक्षा में 25% के लगभग रीजनिंग के आने वाले हैं और इस प्रकार दोस्तों करंट जीके और रीजनिंग दोनों मिलाकर आपके पास लगभग 150 प्रश्नों में से 50% इन दोनों सब्जेक्ट में से आने वाले हैं, जो सूचना सहायक परीक्षा पास करवाने में आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। कई अभ्यर्थी केवल कंप्यूटर पर ध्यान देते रहते हैं और इन पर ध्यान नहीं देते, अतः आप इस बार अधिक से अधिक ध्यान दें और अंतिम 20 दिन में इस पर आपका पूरा फोकस होना चाहिए। साथियों, इसके बाद आपके पास लगभग 15 से 20% राजस्थान जनरल नॉलेज के आएंगे। इसमें आपको राजस्थान कला संस्कृति, प्रसिद्ध मंदिर, लोक नृत्य, आभूषण आदि के महत्वपूर्ण प्रश्नों पर ध्यान देना चाहिए। इसके बाद लगभग 90% कंप्यूटर से संबंधित आते हैं। इसमें से भी 40% से अधिक बेसिक कंप्यूटर व कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज से संबंधित आते हैं। इसका भी आपको एक बार रिवीजन कर लेना चाहिए। दोस्तों, ये इस प्रकार आप यदि शॉर्ट तरीके से पढ़ोगे तो आपके सूचना सहायक बनने में बहुत महत्वपूर्ण होंगे और आपकी परसेंटेज अच्छी तरह से बन सकती है। साथियों, परीक्षा के अंतिम समय में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, इस पर आपको पूरा ध्यान रहना चाहिए। साथियों, आपको परीक्षा के अंतिम समय में बस अधिक से अधिक संपूर्ण सिलेबस के अनुसार मॉक टेस्ट देना चाहिए और महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ना चाहिए। साथियों, परीक्षा के अंतिम समय में अपने दिमाग को स्थिर रखना चाहिए। आपने अब तक जो भी पढ़ा है उस पर पूरा विश्वास रखना चाहिए और लास्ट समय में कुछ और नया करने का चक्कर में जो पढ़ा है उसका भी कचरा बन जाता है, इसलिए आप कुछ नया करने की ना सोचें। परीक्षा के अंतिम समय में कुछ नया करने के चक्कर में आप परीक्षा में कंफ्यूज रहते हैं, इसलिए परीक्षा के अंतिम समय कुछ नया करने के बारे में ट्राई से बचें। साथियों, परीक्षा में 15 से 20 दिन कितने महत्वपूर्ण होते हैं यह आप सबको पता होगा। परीक्षा के अंतिम 15 से 20 दिन किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। जो आपने साल भर पढ़ा है उसका परीक्षा के अंतिम समय में रिवीजन नहीं किया जाता तो परीक्षा देते समय बहुत ही कंफ्यूज रहते हैं। अतः आप परीक्षा के अंतिम 15 से 20 दिन में दिमाग को शांत रखें और इधर उधर की सब चीज़ों को भूलकर आपको परीक्षा पर ध्यान देना चाहिए। अतः आप सभी को सूचना सहायक परीक्षा के अंतिम 20 दिन में इन सब पॉइंट्स पर ध्यान रखना चाहिए, ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। अतः दोस्तों, प्रथम पॉइंट है टाइम टेबल बनाकर प्रतिदिन रिवीजन करें। नंबर 2, अधिक से अधिक मॉक टेस्ट दें। नंबर 3, पुराने पेपर को भी एक बार हल कर लेना चाहिए क्योंकि कई क्वेश्चन उनमें से रिपीटेड आते हैं। नंबर 4, ध्यान भटकाने वाले हर चीज़ से आप दूरी बनाकर रखें। नंबर 5, इंपॉर्टेंट टॉपिक पर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें। नंबर 6, आप जो भी पढ़े उसको शांत दिमाग से पढ़ें। नंबर 7, कम से कम 8 घंटे पूरी नींद ले और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें।
नंबर आठ, जिस दिन दोस्तों आपकी परीक्षा उससे एक दिन पूर्व पढ़ाई बिल्कुल बंद कर देनी चाहिए और भरपूर नींद ले और उसके बाद सुबह बिल्कुल फ्रेश दिमाग से एग्जाम देने चा-, जाना चाहिए। दोस्तों नंबर नौ, परीक्षा में आप डेढ़ सौ में से कम से कम 120 से अधिक प्रश्नों को सही हल करने का लक्ष्य आपको पहले से रखना चाहिए, जिससे आपकी परसेंटेज अच्छी बनेगी और आप आवश्यक रूप से सूचना सहायक में सफलता प्राप्त करेंगे। इस प्रकार दोस्तों सूचना सहायक परीक्षा के लिए आप पूरी मेहनत और लगन और ईमानदारी से प्रयास करोगे तो इस बार आप अवश्य ही सफल होंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।